रेल्वे पुलिस की सजगता से धाय साल की मासुम लावारिस होने से बच गई दरसल मासुम का पिता उसे प्लाटफॉर्म नंबर एक पर छोड़ कर भाग गया था रेल्वे पुलिस की ततपरता से लावारिस हालात में मिले धाय साल के बच्ची ने अपने पिता को फुटेज में देख कर पहचान लिया बता दी मासुम का पिता शुकरवार शनिवार की दर्मियानी रात को भोबाल रेल्वे स्टेशन के प्लाटफॉर्म नंबर एक पर उसे छोड़ कर भाग गया था पुलीस ने जब संदिक दिव्यक्ति का फुटेज बच्ची को दिखाया तो मासुम बोली ये मेरे पापा है पुलीस ने कैसे मासुम को लावारिस होने से बचाया पूरी खबर बताते हैं आपको विस्तार से मानसी को रोगी इस पिता ने गुरवार को भी नागदा स्टेशन पर बेटी को लावारिस छोड़ दिया था लेकिन वहां मौजूद पुलीस ने बच्ची को पुनह उसके पिता को ही सौप दिया था दूसरी बार मिलने के बाद रेलवे पुलीस ने मासुम को रेलवे चायल्ड लाइन को सौप दिया था वलहाल बच्चे की मा भी उसे लेने के लिए स्टेशन पर पहुँच गई है लेकिन पुलीस चायल्ड लाइन के द्वारा ही अब तय करेगी कि बच्ची को किसे सौप ना है जियारपी थाना प्रभारी देनेश सिंग चाहान ने बताया कि शनिवार सुभे दस बजे प्लाटफॉर्म नंबर एक पर स्टेशन मैनेजर के कमरे के सामने कमबल में लिप्टी बालिका मिली थी वे ठीक से अपना पता नहीं बता पा रही थी पुलीस ने स्टेशन पर लगी क्यामरे चेक किये फुटेश में सुभे गरीब तीन बचकर पैतालिस मिनट पर संधिक दिव्यक्ति को बालिका को वहाँ छोड़ कर भागता हुआ देखा गया पुलीस ने बालिका को रेलवेज चाइल्ड लाइन के समनवय संजीव जोशी के सुपर्द किया पुलीस ने जुयारपी आरपीएफ के वाट्सअप ग्रुप पर बालिकाए वह संधिक दिव्यक्ति के फुटेश प्रसारित कर दिये इस दौरान बच्ची को भी संधिक दिव्यक्ति का फोटो दिखाया गया फोटो देखते ही बच्चे खुश होती हुए बोली ये मेरे पापा है उधर शनिवार दोपाहर को बिना रेल्वे स्टेशन पर एक व्यक्ति ट्रेन के इंजन में घुसकर हंगामा करने लगा बिना रेल्वे पिलस उसे थाने लेकर आई उसका हुलिया भोपाल रेल्वे स्टेशन से बच्ची को छोड़ कर भागे संदिक दिस से मिलता जुलता दिखा घचना का पता चलने पर बालिका की मा और परिवार की अन्य लोग भी भोपाल आ गए सुमवार को रेल्वे चाइल्ड इलाइन बच्ची को बालकल्यान समिती के समक्ष पेश करेगी समिती बच्ची की सुपृदगी कार्णिय ने लेगी बच्ची के परिजनू ने बता कि बच्ची का परिवार मुलता हा बैतुल का रहने वाला है बालिका का पिता मांसिक रोगी है लंबे समय तक चले इलाज के बाद दो साल पहले में पुरी तरह ठीक हो गया था उसकी चार पीटिया और एक बीता है पिछले दिनों में धाई साल की बेटी को लेकर रहमताबाद में रहने वाली अपनी बहन के घर चला किया था मांसिक बिमारी का दोरा पढ़ने पर उसने बच्ची को लावारिस छोड़ दिया था मौके पर मौजुद पुलिस ने बालिका को सुना उसके पीता को सौप दिया था उसके बाद में हुपाल में रेलवे स्टेशन पर बेटी को लावारिस छोड़ कर भाग निकला करीब दस वजे की बात है कि स्टेशन मास्टर के कार्याले के सामने एक दो ढ़ाई साल की बच्ची वहां कंबल से लेती बने सोती हुई पाई गए तो उन्हें तुरंत वहारे चाइल्ड कार्याले है उनको सूचना दी तो चाइल्ड के अधकारी संजी भी पहुंचे उनकी त थाने आये और थाने जावाने के बाद में फिर फोटेज देखे गए तो फोटेज में ये मालूम चलता है कि तीन बच के पैंतालेस मिनट में एक ब्यक्ति बेट से निकलता है और मेन इस्टेशन एक नंबर से और जो बजरिजा गुरूर जाता है उसके तेजी गती से निकल रहा है फिर उसके फोटेज को और देखा गया तो ये मालूम पड़ता है जिए बच्ची को ट्रेंड से लेक उतरा है और बच्ची को सोते हालत में छोड़ गया है जब गंभीरता को देखते हुए बैग भी था बैग की तलाशी ली गई तो पर देखने के बाद में वालम पड़ा कि इसने पेंड से लाया है पर उसने रिकार्ट नहीं रखा है पर हुझ टेलर से बात हुए रोटेलर ने की सामने आएगा यहाद भी नहीं आ रहा है पर हम इसको पहचानने लेंगे जिए आता आए मेरे जहां सलाई करने लिए इसी अपना गुजेन के पास नागदा है रात को आरप द्वारा पूश्टाच की गई थी तब इसके बच्ची थी तो वहां थे फुटेज मंगाए गए तो बच्ची की वही हुलिया और पिताजी की हुलिया सेम मिल रही थी और यहां जब फुटेज बच्ची को दिखाए गए पिताजी इसको छोड़ गए है फिर टीम सख्री हुई फिर फूरा बाट सब डाला गया गुरूप में फिर यह मालूम पड़ा कि यह वेक्ती बीना में रात में इंजन में चड़ा रहा था तो आर्पी एब और जी आर्पी इसको लेके बीना थानी में चुड़ा है फिर उ बेन से बात की तो बेन का कहना है थोड़ा अभी माइंड बीच में डिस्टर्ब हो जाता है तो इसकी पत्नी जो आमना में रहती है उनको खबर कर दी है उनको लूग आ गए हैं आउटर में हैं रिष्टेदार में हा रहे हैं बच्ची को अभी स्री ड़ुशी को सुपर्त क बच्ची को दी जाए तो वहां कम्यूटी इब रिसाइट करेगी जिब बच्ची किस को दी जाए